तो हेलो दोस्तों स्वागत तेलता हूं PK Electronics का वार एक नए वीडियो में दोस्तों देख सेकते हैं आपके सामने एक Amplifier Board बढ़ा हुआ है और दोस्तों आज मैं इस Amplifier Board का का Music test करने वाला हूं Sound test करने वाला हूं जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को बताया था इसमें से हमारा और एक ही IC है तो IC को भी मैं आपको दिखा देती हूं तो दोस्तों IC को देखने के लिए मैं पहले स्कुरू वागरे खोल लेंगा तो दोस्तों इस हीट सिंग के नीचे IC है हमार तो इधर आप नजर देंगे तो आपको दिख जाएगा यह हमारा TDA 7498 का एक IC है एक ही IC है दोस्तों और इसमें से हमारा दो चैनल आउटपूट होता है जिसमें पर चैनल हमें 100W के आरमिश पर मिल जाता है और दोस्तों कुम्पानी ने जैसी कि मैंने खरीदा था तब से इसमें कोई हीटिंग पेस्ट भी नहीं लगा हुआ है तो आप इस बोड को खरीदे हुए है तो जरूर इसमें हीटिंग पेस्ट जो होता है उसको जरूर लगाए क्योंकि IC में हीटिंग पेस्ट की बहुत जरूरत होता है तो अभी मैं आपको चला कर दिखाऊंगा तो फिलहल में हीटिंग पेस्ट बगेरा कुछ भी नहीं लगा रहा हुँ तो जब ही आप इस board को खरीते हो तो company की तरफ से आपको heading paste नहीं मिलता है तो जरूर आप heading paste लगा लीजिए और अभी मैं screw को tight कर लूँगा इस board पर जो IC यूज के गया है ये हमारा class D का एक IC है जिसमें आपको 100 plus 100 watt RMS output मिलता है अगर आप चाहो तो Google पर जाके इसमें data sheet देख सकते हो इस IC से आपको power supply input करोगे तो 12 volt से लेकर 37 volt तक इसमें input कर सकते हो पर दोस्तो ये जो circuit board है इसमें आप 37 volt तक use ना करें तो बहतर है 30 volt तक use कर सकते हैं इसमें और अगर आप 37 volt तक इसमें use करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा बहुत modification करने की जरूत पर सकती है जैसे के हमारा जो capacitor से है इसमें 35 volt का capacitor लगा हो है share capacitor इधर आपको मिल जाएगा यह हमारा power capacitor है तो जब भी आप इसमें 36 volt input करना चाहोगे तब इसका capacitor का value थोड़ा बढ़ा देना तब इसका जो supply है वो ठीक टाक हो जाएगा फिर आप इसको चला सकते हैं तो दोस्तो इस बोड में और कूस भी modification करने के आपको जरूत नहीं होता है इन बिल्ड Bluetooth मिल जाता है फिर आपको TF card से सलाने का भी मौका मिलता है और वाक्स card से भी सलाने का मौका मिलता है और इसमें आपको एक potentiometer मिलता है दोस्तो इस बोड के price के बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताए था फिर भी आपको बताए देती हूँ यह आपको लग देती हूँ तो इधर आप नजल देंगे तो इधर आपको दो पीन मिल जाएगा यह आप वी सी सी लिखा हुआ है मतलब इस साइड का लेफ्ट साइड का जो पीन है यह हमारा voltage power supply input का positive बीन हो जाएगा और right side का जो पीन आपको दिख रहा है इसमें हमारा negative हो जाएगा मतलब अब ground हो जाएगा तो यहां से हमारा तार जोगर connection होता है और इधर दो टार्मिनल आपको फिर से दिखने को मिल जाएगा दो दो टार्मिनल दोस्तों एक टार्मिनल हमारा right side audio के लिए और दूसरा टार्मिनल हमारा left side audio के लिए दोस्तों मैं इसमें पूरा sword plus load देकर आपको दिखाऊंगा कि यह board कितने अच्छे से चल रहा है और इसमें heating issue आ रहा है कि नहीं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा तो दोस्तों मैं आपको एक ही request करूंगा वीडियो को पूरे देखे ताकि आपको सही information मिल सके तो चले दोस्तों पहले इसका connection कर लेंगे तो इसका connection करने से पहले आपको बता देते हूं क्या क्या चीज इसमें इसितिमाल करने वाला हूं तो दोस्तों देख सकते हैं हमारा एक power adapter है जो कि इसमें से हमारा 19 volt output करता है 19 volt से में इसको चला कर दिखाऊंगा और यह हमारा power adapter का पीन है तो इसमें से मैं थोगा फिमेल पीन और शायिस् से की मया निब्हक्तार को बते polls और दीखाऊंगा तो अब में फिरसे में दीखा देती हूं description पर इंदोनों Subwoofer के link देने की तो दोस्तों Subwoofer आप देख सकते हैं यह हमारा DOJ कुमपानी का एक Subwoofer है देख सकते हैं और यह फोरोम्स का एक सब बूफर है जिसमें से हमारा 200 वाट आरमेश आउट पूट करता है और दोस्तों यह भी हमारा 200 वाट का एक सब बूफर है जिसका मेगनेट भी बहुत बगए ऐसा मेगनेट है और एक क्लासिक कुमपनी का है दोनों को ही मैंने फिलिपकाट से वाड़ किया आप चाहो तो फिलिपकाट से इसको वाई कर सकते हों तो दोस्तों पहले मैं इसको कनेक्शन करूंगा तो दोस्तों इसका पावर सप्लाइ का कनेक्शन करने के लिए कुसी स्टैप का मैंने तार लिया है यह हमारा फिमेल एक पीन हो जाएगा इन एडप्टर से कनेक्शन कर पावर्सप्लाइक का करनेक्षन पहले कर लेती हूँ तो इसके साथ कुछ सट्राइब से क्नेक्षन होगा दोस्तों लेख सकते पनेक्षन कर लिया है और ऐगों इंसलों इस पीक आर करनेक्षन के लिए थोगा बहुत थारं की इस्तीमाल करूँगा तो दोस्तो इधर हमारा देख सेकते हैं चार कोको डैल है और इसके एक साइड कोको डैल का पीन है और और एक साइड खाली है तो इसके साथ भी कनेक्शन में करूँगा तो दोस्तो देख सेकते हैं सब भूफर बगला है सब गुस में ठीक ठाक से कनेक्शन कर लिया है और दोस्तो जब भी आप इसका पावर सप्लाई का कनेक्शन कर रहे हो तो इसका जो तार होता है दोस्तो यह अच्छी ग्वालिटी का तार लगए और अच्छी गेज का तार ल लिजी तो मैं अभी इस पर power supply on करता हूँ और आपको music टेस्ट करके दिखाता हूँ Bluetooth mode the Bluetooth device is connected successfully तो दोस्तों इसमें हमारा Bluetooth connect हो चुगा है तो दोस्तों इसमें थोगा सा भी कोई humming का issue नहीं है noise भी नहीं है तो music मेंने play किया है और अभी इसका sound test कर लेते हूँ स्ट्रीक थेंगे मैंने स्ट्रीक कर दो मैंने तोत्रीक भी कर दोस्तों। और आपको कर दो कर दो कर दो कर दो say कर दोल तोresse सोरी कि अपता हется विवक twenty-만acht हुआ diamonds कर दो हों कि हैसा हुआ राह मुआनожал का है मुआनि अन्रव ने सब्सक्राइब wa क्तेden दो कर दो वे, के बाम कर दो कर देम हो कि इन आ ciudad कि मुदस आपाध मुव्या कर्किन कर्किन मुदस तो खुब आ य dish नि को जिन यू झाली यू हुआ। कर्स कर्समें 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 कर्सम Meredith तो दोस्तों देख सेकते हैं दोनों सब बूफर से हमारा बहुती बगया सपान सिंग मिल रहा है और जैसे के आप जानते हैं क्लास डी का जो आईसी बगयरा होता है वो उतना ज्यादा हीट नहीं होता है पर दोस्तों अगर आपके अंप्लिफेर में थोगा बहुत हीट हो रहा है तो इसका हीट सिंग जो है वो थोगा ज्यादा बगया कर दीजिए तो यह उतना हीट नहीं ह दिक्कत नहीं है और इसका sound quality दोफ तो बहुत ही बहतर sound है और इसमें से bass tone बगर सब कुछ सही से अलमात है यह amplifier की गोड की तो इसमें से stereo sound provide करता है तो मैंने subwoofer चला के आपको दिखाया और आप इसमें से दो ट्वीटर यूज़ करते हो तो इसका sound quality बहुत ही बहतर आपको सुनाई देगा और आपको सुनने में भी बहुत बगयासा लगेगा तो दोस्तों इस वीडियो से थोगा बह करके इस तरह मेरे साथ जोगर रहे ताकि आगे भी मैं आपको इस तरह content दे पाऊ तो चले दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर तब तक के लिए बाई बाई टेक केर